Hello friends D R dot R K talks के एपिसोड नंबर इकतीस में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको विदित है, पिछली बार हमने शहद के बारे में जाना था, जिसका मुख्य घटक ग्लूकोज था। आज अपन ग्लूकोज के बारे में जानेंगे। ग्लूकोज अपने शरीर के लिए कितना इम्पोर्टेंट है और कितना उपयोगी है और अपने शरीर को इससे क्या फ़ायदा होता है। तो सबसे पहले अपन ग्लूकोज को जानने से पहले ये जानते हैं कि अपने शरीर की क्या ज़रूरत है, शरीर अपना कैसे बनता है। तो अपना शरीर है वो छः चीज़ों से बनता है, जिसमें carbohydrate, fat, protein, vitamin, mineral और पानी, ये छः चीज़ें हैं जिनसे अपना शरीर बनता है। और छः में से जो तीन हैं जो मुख्य हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं। ये मतलब बड़े घटक हैं, वो लेस इम्पोर्टेंट हैं, छोटे घटक हैं। अब कार्बोहाइड्रेट के बारे में जानते हैं। कार्बोहाइड्रेट है तो कार्बोहाइड्रेट का पार्ट एक ग्लूकोज है, तो इसलिए सबसे पहले अपन कार्बोहाइड्रेट के बारे में जानते हैं। कार्बोहाइड्रेट है वो चार तरह के कार्बोहाइड्रेट होते हैं, मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड और डाइसेकेराइड ये सिंपल शुगर हैं और वो कॉम्प्लेक्स शुगर हैं। जो डाइसेकेराइड और ओलिगोसेकेराइड हैं वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। तो जो सिंपल शुगर्स हैं उसमें ग्लूकोज है, उसको अपन जानेंगे। सिंपल शुगर है, उनके आगे पीछे ओज लगाने से वो उसका नाम चेंज हो जाता है, जैसे ग्लूकोज, इसी का दूसरा नाम है dextrose, माल्टोज, फ्रक्टोज, राइबोज, इस तरह से शुगर बन जाती है। सिंपल शुगर में अपन ओज लगाते हैं तो वो सिंपल शुगर हो जाती है। और जो कॉम्प्लेक्स शुगर है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, उसमें ग्लाइकोजन, स्टार्च, पेक्टिन, एमाइलोपेक्टिन और चीटिन और सेलुलोज, ऐसे करके ये कॉम्प्लेक्स में आते हैं। और वो सिंपल शुगर में कॉम्प्लेक्स जब डाइजेस्ट होती हैं तो फिर वो ग्लूकोज में ही चेंज हो जाते हैं। जैसे सेलुलोज है, जिसको जानवर घास को खाते हैं, तो आपने देखा होगा कि वो जुगाली करते हैं, रुमिनेट करते हैं, तो जुगाली से वो जो सेलुलोज है वो पच के फिर ग्लूकोज में बदल जाता है। जो ग्लूकोज है वो अपने शरीर के लिए एक fuel की तरह काम करता है, एक ईंधन का काम करता है और building block का काम करता है, अपने शरीर को बनाने की, हर कोशिका को बनाने की काम करता है। <clears throat> अपने शरीर के लिए ग्लूकोज कहाँ से आता है? अपने शरीर में जो अपन खाना खाते हैं, जो ग्लूकोज है उससे अपने शरीर के लिए ग्लूकोज पैदा होता है। लेकिन पेड़ पौधे हैं, उसमें उसमें जो क्लोरोफिल सबस्टेंस है उसकी प्रेजेंस में पेड़ पौधे फोटोसिंथेसिस से, सूरज की धूप से, सूरज की रोशनी से अपना खुद का ग्लूकोज बना लेते हैं और ग्लूकोज फिर सेलुलोज में बदल जाता है और उससे उसकी जो पादप कोशिका हैं उनका निर्माण होता है या पेड़ पौधे का निर्माण होता है। जैसे अपन ने देखा था केला है, अमरूद है, चीकू है, उनका स्वाद गुदा है, वो मीठा होता है, तो वो एमाइलोपेक्टिन है उसमें। एमाइलोपेक्टिन नाम का कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है जो उसको मिठास प्रदान करता है। ऐसे आलू है, वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, उसमें स्टार्च है। तो अपन अब ग्लूकोज के बारे में जानते हैं। ग्लूकोज एक सिंपल शुगर है जिसका formula C six H twelve और ओ टू है। ये एक ग्राम ग्लूकोज है वो चार कैलोरीज अपने शरीर के लिए प्रदान करता है। अपने लिवर के अंदर रोज़ाना 180 से 220 ग्राम ग्लूकोज का निर्माण होता है और जैसे जैसे वो एक्सेस में बढ़ता है, जैसे जैसे ग्लूकोज की मात्रा बढ़ती है, वैसे वैसे वो ग्लाइकोजन के रूप में शरीर में स्टोर हो जाता है। ग्लाइकोजन में स्टोर कहाँ होगा? लिवर में होगा डेढ़ सौ ग्राम और स्केलेटल मसल्स हैं, बड़ी मांसपेशी हैं, उनमें ढाई सौ ग्राम ऐसे ग्लाइकोजन स्टोर हो जाता है। जैसे अपन हंगर स्ट्राइक पे होते हैं या उपवास पे होते हैं, व्रत पे होते हैं, तो ग्लाइकोजन फिर टूट के ग्लूकोज में बदल जाता है। तो इस तरह से शरीर में प्रोसेस चलती रहती है। जो ग्लूकोज स्टोर ग्लाइकोजन के रूप में हो जाता है, कुछ फ्री ग्लूकोज होता है वो ब्लड में आ जाता है और ब्लड में वो आरबीसी से कंबाइंड हो जाता है। उसको अपन ग्लाइकेशन कहते हैं, ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन, जो ग्लाइकेशन हो जाता है। तो उससे क्या होता है, जैसे किसी को शुगर की बीमारी है या डायबिटीज़ है तो वो अपन haemoglobin A one C test करवाते हैं, तो वो पिछले तीन महीने का हिसाब बताता है, क्योंकि आरबीसी की जो लाइफ स्पान है वो 120 दिन है। तो ये क्लिनिकली बहुत सिग्निफिकेंट है ये ग्लूकोज का ग्लाइकेशन होना। अब ग्लूकोज कैसे कंट्रोल होता है शरीर के अंदर, तो एक अपने शरीर में पेंक्रियाज नाम का ऑर्गन है जिसको अपन अग्नाशय कहते हैं। उसमें से दो तरह की सेल होती हैं, अल्फ़ा सेल और बीटा सेल। अल्फ़ा सेल है उससे ग्लूकागोन निकलता है, ग्लूकागोन नाम का हार्मोन होता है, और बीटा सेल है, बीटा सेल ऑफ लैंगरहैंस है, उससे इंसुलिन निकलता है। वो अपने शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ने नहीं देता है, शुगर को कंट्रोल कर देता है, और जो ग्लूकागोन है वो शुगर की मात्रा बढ़ाता है। तो ऐसे ये दोनों बैलेंस रखते हैं। जैसे ही आदमी के अंदर मान लो बीटा सेल की कमी हो जाए या सिक्रीशन इंसुलिन का कम हो जाए या इंसुलिन की रेजिस्टेंस हो जाए तो वो डायबिटीज़ में चेंज हो जाता है। तो यही उसका मूल कारण है टाइप वन और टाइप टू का। तो ऐसे अपन ग्लूकोज़ के बारे में ज़्यादा जानेंगे तो अपन को शुगर की पूरी थ्योरी के बारे में पता लग जाएगा। अब ग्लूकोज़ को अपन को जानने से पहले अपन देखते हैं कि ग्लूकोज़ है वो इतना इम्पोर्टेंट सबस्टेंस है, इतना fuel मटेरियल है कि इसको पाँच पाँच बार हिस्ट्री में नोबेल प्राइज़ मिल चुका है। जो ग्लूकोज से रिलेटेड रिसर्च हुई है उनको और किसी सब्सटेंस को पाँच बार नोबेल प्राइज़ नहीं मिला, लेकिन ग्लूकोज के लिए ये पाँच बार नसीब हुआ। तो सबसे पहले 1902 में ग्लूकोज को अवार्ड मिला।
एम एल फिशर को मिला 1902 में। उसने ये जाना था कि हर पेड़ पौधा और पादप है या मनुष्य है, हर की मूलभूत ज़रूरत ग्लूकोज है। तो सबसे पहले 1902 में उसको नोबेल प्राइज़ मिला। दूसरा नोबेल प्राइज़ 1922 में मिला। ये ऑटो मैनहॉफ है, इसको मेटाबॉलिज्म ऑफ ग्लूकोज है उसको बताने के लिए मिला। फिर उन्नीस सौ उनतीस में ये मिला, ये चैपलिन और हार्डी को मिला। तो उन्होंने फर्मेंटेशन बताया, शुगर का फर्मेंटेशन है उसके बारे में जाना था, उसको नोबेल प्राइज़ मिला। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में नोबेल प्राइज़ मिला। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में होसे और कोरी नाम के वैज्ञानिकों को नोबेल प्राइज़ मिला। तो उन्होंने मेटाबॉल जो साइकिल है, कोरी साइकिल, कोरी साइकिल जो ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म की साइकिल है उसको डिटेक्ट किया था, उसकी डिस्कवरी की थी, उसको उन्नीस सौ सैंतालीस में मिला। फिर लास्ट अवार्ड 1970 में मिला, लुइस लोयर को ये मिला। उन्होंने ग्लू शुगर न्यूक्लियोटाइड्स हैं उसके बारे में डिस्कवरी की थी। तो अपन अब देखते हैं कि अपने शरीर के लिए ग्लूकोज कहाँ से आता है, अपन क्या चीज़ लेते हैं जिसमें से अपन को ग्लूकोज मिलता है। तो सबसे पहले है अनाज, जैसे अपन गेहूँ है, जौ है, मक्का है, चावल है, तो उससे कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट हमें प्राप्त होता है। वो अपने शरीर का 50 से 80 परसेंट जो खाने का हिस्सा है, जो अपन वेजिटेरियन खाए डाइट है उसमें 50 से 80 परसेंट केवल अनाजों से ही आता है, वो अपनी स्टेपल डाइट में है। फिर दूसरे नंबर के फल हैं। फल में एमाइलोपेक्टिन अपन ने बताया था, एमाइलोपेक्टिन है जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, वो ग्लूकोज में चेंज हो जाती है। फिर उसके बाद में है आलू। आलू भी अपने भोजन का मुख्य हिस्सा है, तो उसमें जो स्टार्च है वो भी शरीर में जाके मेटाबोलाइज होकर ग्लूकोज में चेंज हो जाती है। फिर उसके बाद डेयरी प्रोडक्ट हैं, मिल्क प्रोडक्ट हैं, डेयरी प्रोडक्ट हैं या दूध से बनने वाली चीज़ है, तो उसमें लैक्टोज नाम की शुगर है, वो ग्लूकोज में चेंज हो जाती है। फिर उसके बाद शहद है, शहद के बारे में अपन ने जाना था, उसमें 22 परसेंट ग्लूकोज होता है। फिर उसके बाद में चीनी और गुड़ है, जिसको अपन गन्ने की शुगर कहते हैं, चुकंदर की शुगर कहते हैं, बीट शुगर है, उसमें सुक्रोज होता है, तो सुक्रोज फिर ग्लूकोज में चेंज हो जाती है। फिर अपन जानते हैं कि बाज़ार में कैसे मिलता है ग्लूकोज। तो ग्लूकोज बाज़ार में मिलता है वो या तो पाउडर के रूप में है, ग्लूकोज पाउडर है, ग्लूकागोन ग्लूकोज पाउडर है, उसको अपन पानी में घोल के, दूध में डाल के, जूस में डाल के, ऐसे करके ले सकते हैं। फिर उसके बाद में आई वी फ्लूइड्स के रूप में, जिसमें बोतल लगाते हैं, ड्रिप लगाते हैं, तो फ्लूइड्स के रूप में तो glucose five percent, glucose ten percent, glucose twenty five percent, फिर नॉर्मल सलाइन के साथ है जी एन एस या डी एन एस के रूप में। तो अपन डिफरेंट कंडीशंस में जहाँ भी इंडिकेटेड होती हैं उसके लिए उसका यूज़ कर सकते हैं। फिर अपन को जानते हैं अपना नॉर्मल ब्लड जो ग्लूकोज लेवल है, शुगर लेवल कहना ठीक नहीं होता है, उसको ब्लड ग्लूकोज लेवल कितना है, तो 70 से 100 ये नॉर्मल ग्लूकोज लेवल है। उससे अगर ज़्यादा बढ़ेगा तो वो हाइपरग्लाइसीमिया में पहुंच जाएगा और कम होगा तो हाइपोग्लाइसीमिया में पहुंच जाएगा।
जैसे अपन रोज़ाना ऑब्जर्व करते हैं, जैसे अपन को भूख लगती है और खाना नहीं मिलता है तो क्या होता है कि चिड़चिड़ाहट आ जाती है और एंग्जाइटी के लक्षण आ जाते हैं, बेचैनी हो जाती है, गुस्सा आने लगता है अनायासी, तो वो खून में ग्लूकोज़ की कम मात्रा को दिखाता है। और अगर बहुत ज़्यादा हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है तो फिर बेहोशी आ जाती है। और अगर ज़्यादा शुगर हो जाए, हाइपरग्लाइसीमिया हो जाता है, तो धीरे धीरे शरीर के और अंगों को ख़राब करने लग जाता है। जैसे आंखों पे फ़र्क पड़ जाता है, हार्ट पे फ़र्क पड़ जाता है, किडनी फ़र्क पड़ जाता है, अल्सर्स बना देते हैं, तो ऐसे करके वो इससे फ़र्क पड़ जाता है। तो अपन को ये जानना है कि ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म अपने शरीर के लिए कितना ज़रूरत है और कितना इम्पोर्टेंट है। आज के इसके बारे में अपन ग्लूकोज की महत्ता है उसके बारे में जाना है। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने सुझाव भी दें कि आप किस टॉपिक पे आगे देखना चाहते हैं। Thank you, thank you very much.